Hi friends, welcome back to our YouTube channel. So today I am here front of you to teach something very special that is called trigonometry. और आज से हम class-10 के वीडियो अपलोड करना शुरू कर दिए हैं। तो उसमें पहला चैप्टर हम Trigonometry स्टार्ट किए हैं। तो चलिए इस वीडियो की ओर बढ़ते हैं। सबसे पहले Trigonometry का मतलब जान लेते हैं। ठीक, देखिए ये थ्री वर्ड, ये फोर वर्ड और ये फोर वर्ड, इसको पहले हम लोग कंसिडर करते हैं। तो ये ट्राई मीन्स होता है थ्री, ये गोनो मीन्स होता है साइड या फिर एंगल, और ये मैट्री मीन्स होता है मेजरमेंट। मीन्स हम कह सकते हैं कि the measurement of the measurement of three angle और side is known as trigonometry. ठीक है, तो Trigonometry हम समझ लेंगे Trigonometry है क्या। Tri means three, gono means side and metry means measurement. मतलब the measurement of three angle और side is known as trigonometry. ठीक है, अब इसमें कुछ कुछ बेसिक फॉर्मूले हैं, उसको हम लोग कंसिडर, कंसिडर करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम लोग इसमें एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाते हैं। क्योंकि देखिए ट्राई, ट्राई मीन्स क्या हो सकता है, ट्रायंगल हो सकता है, इसलिए हम लोग एक ट्रायंगल बनाते हैं। Let us suppose A B C. Right angle triangle का आइडेंटिफिकेशन होता है कि उसका एक एंगल जो है ना वो 90 डिग्री का होगा और बाकी दो एंगल जो है वो 45 डिग्री का होगा। क्यों ना, ट्रायंगल का थ्री एंगल का सम नाइन एक सौ अस्सी डिग्री होता है, वन नाइन्टी डिग्री होता है। तो ये जब ये 90 हो, हो जाएगा तो ये दोनों क्या हो जाएगा, 45 45 होगा। तो ये 45 डिग्री का होगा, ये 45 डिग्री होगा। अब देखिए जो 90 डिग्री के सामने वाला जो साइड होता है वो हाइपोटेनस होता है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम लोग एच बोलते हैं। और जो ऑर्थोगोनल परपेंडिकुलर है, इस तरह से खड़ा हुआ है पर-, परपेंडिकुलर इस तरह से, वो है परपेंडिकुलर। ठीक है, इसको शॉर्ट फॉर्म में पी बोलते हैं। और जो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में है, देखिए जो हॉरिजॉन्टल में है ये, ये वाला साइड, इसको बोलते हैं बेस, इसको शॉर्ट फॉर्म में बी बोलते हैं।
एक चीज़ याद रख लीजिए, जो खड़ा है उसको बोलते हैं परपेंडिकुलर, जो सोया है उसको बोलते हैं बेस, ठीक है। खड़ा हुआ साइड परपेंडिकुलर, सोया हुआ साइड बेस, इसको आप शॉर्ट फॉर्म में इस तरह से याद रख सकते हैं। और जो 90 डिग्री के सामने वाला साइड होता है उसको हाइपोटेनस बोलते हैं। और एक चीज़ जान लीजिए, एक्यूट एंगल के सामने वाला साइड को परपेंडिकुलर बोलते हैं। जैसे ये वाला एक्यूट एंगल है तो इसके वाला सामने वाला साइड क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर होगा। उसी तरह ये सी एंगल को यदि कंसिडर करेंगे तो इसके सामने वाला ए बी जो है वो इसका परपेंडिकुलर होगा। लेकिन हम बात करेंगे एंगल बी का तो इसके सामने वाला जो ये साइड है ये हाइपोटेनस होगा। क्यों ना, राइट एंगल ट्रायंगल के सामने वाला साइड जो है वो हाइपोटेनस होता है, ठीक है। तो इसमें कुछ कुछ फॉर्मूले हैं, उसको हम लोग जल्दी से देख लेते हैं। तो देखिए टाइप वन फॉर्मूला, टाइप वन का फॉर्मूला इसमें देखते हैं। जो है हाइपोटेनस का स्क्वायर होता है, ये परपेंडिकुलर का स्क्वायर और बेस का स्क्वायर के सम होता है। हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस स्क्वायर। यहाँ से हम यदि एच का वैल्यू निकालना चाहें तो स्क्वायर है तो इधर रूट लगेगा और ये अपना परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, ठीक है। उसी तरह यहाँ से हम यदि पी निकालना चाहें, ये हो गया पहला। उसी तरह यदि हम यहाँ से पी स्क्वायर निकालना चाहें तो एच स्क्वायर, ये plus B square right side है, इसको लेफ्ट साइड लाएंगे तो माइनस बी स्क्वायर होगा। अब यहाँ पी का वैल्यू यदि हम निकालना चाहें तो स्क्वायर है तो इधर रूट लग जाएगा, हाइपोटेनस का स्क्वायर माइनस बेस का स्क्वायर, ठीक है। अगर उसी तरह से यहाँ हम बेस का स्क्वायर निकालना चाहें तो क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस का स्क्वायर प्लस पी स्क्वायर है, इसको लेफ्ट साइड लाएंगे तो माइनस पी स्क्वायर होगा। और यहाँ से यदि हम पी का बी का वैल्यू निकालना चाहें तो स्क्वायर है तो सेम रूट चढ़ेगा, H square minus P square. ये हो गया टाइप वन फार्मूला। अब हम लोग देखते हैं टाइप टू फार्मूला। अब देखिए Trigonometry जो रेशियो है ना वो सिक्स होता है। Type two formula, type two formula जानने से पहले हम जान लेते हैं Trigonometry रेशियो क्या होता है, ठीक है। Trigonometry रेशियो क्या होती है, Trigonometric ratio तो टोटल सिक्स Trigonometric रेशियो है, sine, cos, tan, sec, cosec और कोट। यही सब पे क्वेश्चन आएगा, sine, cos, tan, sec, cosec, cot. ये जो सिक्स जो आप अल्फ़ाबेट का जो ये लेटर देख रहे हैं ना, इसी से क्वेश्चन आएगा। इसी को मिला जुला कर Trigonometric रेशियो बोलते हैं। तो इसमें आपको तीन याद रखना है, तीन अपने याद होगा। देखिए साइन का जो अपोजिट होता है वो होता है कोसेक, ठीक है, और जो कोस का अपोजिट होता है वो सेक, और टेन का अपोजिट होता है कोट। तीन याद रखिए, तीन अपने याद होगा। साइन का अपोजिट होता है कोसेक, कोस का अपोजिट होता है सेक, टेन का अपोजिट होता है कोट, ठीक है। अब हम लोग टाइप टू फार्मूला की ओर आते हैं। तो टाइप टू फार्मूला पहला sine theta, sine theta equal to होता है परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनियस। दूसरा कोस थीटा होता है बेस बटा हाइपोटेनियस। तीसरा टेन थीटा इक्वल टू होता है परपेंडिकुलर बाय बेस। तीन याद रखिए, तीन अपने होगा। यदि हम बात करेंगे, बताइए एक सेक, कोसेक थीटा, यदि हम बात करेंगे यहीं पर कोसेक थीटा का, तो कोसेक थीटा का क्या हो जाएगा, रिवर्स बताए थे, साइन का उल्टा होता है कोसेक, तो कोसेक थीटा हो जाएगा हाइपोटेनियस अपॉन परपेंडिकुलर, यानी कि एच बाई पी। उसी तरह हम बात करेंगे सेक थीटा का, चूँकि इस कोस का ऑपोजिट होता है सेक, तो सेक थीटा हो जाएगा, रिवर्स कर देंगे इसको तो एच बाई बी हो जाएगा। उसी तरह टेन थीटा का ऑपोजिट होता है कॉट थीटा, तो कॉट थीटा को ये रिवर्स कर देंगे तो बी अपॉन पी। देखिए कितना आसानी से आपको ये फॉर्मूला जो है याद हो रहा है। अब चलते हैं टाइप थ्री फार्मूला पे। टाइप थ्री जल्दी से देख लेते हैं टाइप थ्री को। देखिए पहला होता है sine square theta plus cos square theta equal to one. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस रिजल्ट को आप लोग जरूर याद रखिएगा, ये रिजल्ट बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है। Sine square theta plus cos square theta equal to one कैसे हुआ, देखिए इसको प्रूव कर लेते हैं कि ये वन ही क्यों हुआ, टू क्यों नहीं हुआ, थ्री क्यों नहीं हुआ, फोर क्यों नहीं हुआ। तो देखिए इसको हम लोग प्रूव करते हैं इसी फॉर्मूला से। जो अभी परपेंडिकुलर बेस और हाइपोटेनियस का जो फंडा था उसी से हम लोग इसको प्रूव करते हैं। तो L H S equal to लेते हैं sine square theta plus cos square theta, ठीक है। अभी साइन का वैल्यू देखिए आपके सामने है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस है तो पी अपॉन एच, और ये स्क्वायर है तो होल स्क्वायर हो जाएगा। और कॉस का देखिए, कॉस का बेस अपॉन हाइपोटेनियस है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस का होल स्क्वायर, इसको अब इंटू करेंगे P square upon H square plus ये हो जाएगा B square upon H square. देखिए।
अब यहाँ एलसीएम लेंगे, एच स्क्वायर एच स्क्वायर है तो एलसीएम तो एच स्क्वायर होगा ना, एच स्क्वायर से एच स्क्वायर डिवाइड देंगे वन हो जाएगा, one into P square P square. Same कहानी यहाँ एच स्क्वायर से एच स्क्वायर डिवाइड देंगे वन होगा, वन को बी स्क्वायर से इंटू करेंगे तो बी स्क्वायर होगा। अभी हम आपको लोगों को बताए थे कि परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर क्या होता है, देख लीजिए, हाइपोटेनियस का स्क्वायर है तो हाइपोटेनियस का स्क्वायर बाय हाइपोटेनियस का स्क्वायर, ये कैंसिल आउट होके वन बचेगा, वन, ये एल एच एस वन है और आर एच एस में देखिए वन है तो one is equal to one हुआ। इसको आप प्रूव भी कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है, इसको आप इस तरह से प्रूव भी कर सकते हैं। इसी तरह दूसरा रिजल्ट होता है, दूसरा रिजल्ट है cosec square theta minus cot square theta is equal to one, ठीक है। इस सेम कहानी यहाँ भी होगा, इसको इसी तरह से आप प्रूव कर लीजिएगा। कोसेक को लिख सकते हैं एच बाई पी, कोट को लिखते हैं, कोट को लिख सकते हैं आप बी अपॉन पी, इस तरह करके आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब उसी पर बेस्ड एक्सरसाइज 8.1 है class-10 का, तो चलिए इसको भी देख लेते हैं फटाफट से।